मारण जी आजकल भारत में एक संत हैं, ब्रह्मण हैं, बाबा हैं, बहुत ही योबा हैं, धेरेंदर कृष्ण सास्त्री कोई भी उनके पास जाता है, तो उनके मन की बात जाल लेते हैं, और उनके मन में क्या चल रहा है, ये सारी चीज़े एक परचे पे लिख देते हैं, और बहुत ही उनका प्रचार प्रचार हो रहा है, कुछ लोग इसको अंदविस्वास कहते हैं, कुछ लोग इसको पाखंड क कुछ लोग बहुत ही सरद्धा से उनके पास जाते हैं तो आप इसको कैसे देखते हैं आप इसको किस परिपेक्ष में देखते हैं देखें बड़ी ही सरद्धा से मैं ये बात कहना चाहूंगा कि जो बागेश और वाबा के नाम से मशूर भी अधिरेद्र शास्त्री वो जो क कर रहे हैं ऐसा नहीं है कि वो सभी जूट है ऐसा शास्त्रों में जिकर भी है और ऐसा मैंने अपने जीवन में अन्भव भी किया है कि ऐसे लोग होते हैं जो आपके मन की बात को पढ़ सकते हैं मन की बात को जान सकते हैं आपकी मन की परिशानियां आपके बोले बिना आप को बता सकते हैं, ऐसे लोग होते हैं, ऐसा नहीं है कि ऐसे लोग नहीं है, अब मेरा परसनल तो धिरेंदर शास्त्री के साथ कभी कोई वारता लाप नहीं हुआ, कभी कोई मुलाकात नहीं हुई, तो मैं परसनल उन पर टिपनी तो नहीं करूँगा इस विशे को लेकर के लेकिन ऐसा होता है ऐसा संभव है ऐसी संभावनाएं है ये कोरा अंद विश्वास नहीं है दूसरी चीज जो मैं कहूँगा कि जो लोग श्रद्धा से जाते मुझे समझे कि संसार में धर्म का आधार ही श्रद्धा है यानि कि अगर ये जितने संप्रदाय चल रहे हैं इनमें श्रद्धा ना हो तो ये संप्रदाय उसी दिन खत्म हो जाएं श्रद्धा ही मनुष्य से उसकी मनुकामना पून कराती है चाहे वो फिर माध्यम कोई भी बना ले अगर आपके अंदर श्रद्धा है और श्रद्धा से आप साधारन जल भी पीते हैं तो वो भी अम्रित की तरह हो जाता है अगर आपके अंदर श्रद्धा है और आप श्रद्धा से साधारन भोजन भी करते हैं तो वो भी अम्रितुल्य हो जाता है तो श्रद्धा पर एक अलग ही चीज़ जिसके उपर ना तो कोई विवाद है और ना ही कोई वाद है श्रद्धा तो पूर्ण ने स्विकारे है और वो कारे करती है तो अगर वो बागेश और वावा पर श्रद्धा करते हैं तो निश्यत रूप से बागेश और बाबा उनकी मनोकामना पूर्ण कर सकते हैं क्योंकि भगवान स्वेम गीता में कहते हैं कि जो यह तो मैं संसार की समस्त वर्ष्टों में विद्वान हूँ और संसार मुझे में विद्वान है लेकिन जो मुझे जिस रूप में भचते हैं जो मेरा ध्यान जिस रूप में पूरा करते हैं मैं उनकी मनोकामना उसी रूप से पूर्ण करता हूँ तो जो बागेश और बाबा में शर्दा रखते हैं बागेश और बाबा के मादम से उनकी पूरी हो जाते हैं हाँ हाला कि वो एक बच्चा है वो थोड़ा सा लड़कपन भी है 27-28 साल की उमर है उनकी मुझे पक्का नहीं है कितनी है लेकिन लगबग इतनी है तो वो जो लड़कपन है उनका वो कई बार उनकी बातों में जहकल चलगता है और जिसके कारण लोग जो है उन पर विवाद नए नए विवाद खड़े कर लेते हैं अब कृपा से तो कुछ भी हो सकता है अब मुझे नहीं पता कि ये उनकी साधना का प्रणाम है या उनके गुरू ने कृपा कर दी उसका प्रणाम है या ये प्रमात्मा की कृपा का प्रणाम है बाकि अगर मेरे से आप तारकिक रूप से पूछना चाहें क्या ये संभव ह हाँ ये संभव है मेरे जीवन में और भी ऐसे मनुष्य और भी ऐसे संत आये हैं जिन जो इस प्रकार की सिद्धियों में निपूर्ण थे इस प्रकार की चीजे कर सकते थे तो ये कोई असंभव नहीं है जहां तक बात रही उनकी सनातन को लेकर के सनातन को लेकर के जो भी वो टिपुणी करते हैं मैं उसके समर्थन में हूँ कहीं न कहीं वो सही ही कहते हैं और उसमें कोई दो राये नहीं है